Hello students, welcome to wifi studios. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है सुबह के साढ़े पाँच बजे के सेशन में। और जैसे कि हम आपके सारे के सारे SSC एग्जामिनेशंस के लिए किसी ना किसी टॉपिक को डेली बेसिस पे कवर कर रहे हैं, तो आज है नॉन वर्बल Reasoning से एक टॉपिक की बारी जिसका नाम है embedded figure. Yes, you read it correctly, ये नॉन वर्बल Reasoning का पार्ट है, मतलब इसमें की फिगर्स दिए होते हैं आपको और उन फिगर्स में से फाइंड आउट करना पड़ता है हमें करेक्ट आंसर। अब एम्बेडेड का मतलब क्या होता है, किस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, उसको डिस्कस करेंगे। बट ध्यान रखो, क्लास का टाइमिंग मॉर्निंग 5:30 AM है। जब ये सेशन प्रीमियर होता है तो आप चाहो तो इस सेशन को उसी समय देखो, नहीं तो दिन में किसी भी टाइम पे किसी भी टाइम पे इस सेशन को देखो जरूर, ताकि आपके एग्जामिनेशन के लिए ये सारे के सारे टॉपिक्स जो है वो कवर अप होते चले। अब जैसे कि हमने कहा embedded figure में हम लोग नॉन वर्बल Reasoning करने वाले हैं, तो एम्बेडेड का मतलब क्या होता है? एम्बेडेड का मतलब एक्चुअली होता है सन्निहित आकृति। Embedded figure का मतलब सन्निहित आकृति, जिसको हम ये कह सकते हैं हिडन फिगर। That means पूरे के पूरे फिगर में से वो हिडन पार्ट या हिडन आइडेंटिटी हमें अलग से दे दी जाती है और हमें सिर्फ बताना होता है कि ये किस पूरे पूरे फिगर में प्रेजेंट होगी। तो चलो फिर क्वेश्चंस को लुक आउट करते हैं, देखते हैं किस तरीके से उसको हम सॉल्व करेंगे। ऑफ कोर्स ये स्कोरिंग है, लेकिन उससे पहले क्लासेस की टाइमिंग भी जान लो यार। साढ़े सात बजे सुबह आपके बैंक की फ्री स्पेशल क्लास होती है Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। नौ बजे रात में SSC की फ्री स्पेशल क्लास होती है अगेन Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। बारह बजे दोपहर में प्लस कोर्स की क्लास होती है जो कि सिर्फ सब्सक्राइबर्स के लिए होती है। और ये जो फ्री स्पेशल क्लासेस मेंशन्ड है ये आपके सब्सक्राइबर और नॉन सब्सक्राइबर दोनों के लिए होती है। आगे अगर हम बात करें तो नॉन सब्सक्राइबर सब्सक्राइब कैसे कर सकते हैं? S M S ten code use करके, टेन परसेंट डिस्काउंट अवेल करके एंड साइड बाय साइड सारी की सारी क्लासेस जो भी अदर एजुकेटर्स की हैं, अदर सब्जेक्ट्स की हैं, सब कुछ बेनिफिट ले सकते हैं। बट कोड यूज करना that is S M S ten. ये सारी की सारी क्लासेस Unacademy की लर्निंग्स प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है, जिसके नोटिफिकेशंस अपडेट्स के लिए जिस प्रोफाइल को फॉलो करना है that is Samashti Shukla. Done. अब आगे अगर हम बात करें यूट्यूब के स्केड्यूल की, तो यस, यूट्यूब का भी स्केड्यूल ये रहा आपके सामने। सुबह साढ़े पाँच बजे द सेम क्लास जिसमें आप अभी फिलहाल हो, ये प्रीमियर होती है मंडे से लेके सैटरडे तक, चैनल wifistudy Studios पे। सात बजे की अगर हम बात करें तो सैटरडे संडे wifistudy Studios पे ये लाइव सेशन चलता है। इसके अलावा साढ़े चार बजे शाम को लाइव सेशन मंडे से लेके फ्राइडे तक वाईफाई 2.0 पे, और सैटरडे संडे यही सेशन हो जाता है शाम के चार बजे अगेन वाईफाई 2.0 पे।
तो आपको मंडे से लेके संडे तक का स्केड्यूल भी क्लियर हो गया। तो चाहे यूट्यूब हो चाहे Unacademy के प्लेटफॉर्म पे हो, हम लगातार इसी बेसिस पे आपके साथ हर एक क्लास में जुड़े हैं। तो बस आपको इन क्लासेस को फॉलो करना है, इनमें आके अपनी पढ़ाई कंप्लीट करनी है, सिलेबस कंप्लीट करना है, नथिंग एल्स। अब आगे अगर हम बात करें कि सब्सक्रिप्शन लोगे कैसे, तो किसी भी कोर्स पे क्लिक करो यार, किसी पे भी, चाहे हमारे कोर्स पे क्लिक करो चाहे किसी भी कोर्स पे क्लिक करो। कोर्स पे क्लिक करते ही आपके पास एक ड्यूरेशन का पैटर्न आ जाएगा जहां पे आपको अपना सब्सक्रिप्शन का ड्यूरेशन सिलेक्ट करना होगा। तो वहां से आप अपना कोई भी फ्लेक्सिबल ड्यूरेशन जिस किसी के लिए भी आपको लगता है कि आप जितने टाइम के लिए करना चाहते हो तो आप उतना ड्यूरेशन सेलेक्ट कर सकते हो। उस ड्यूरेशन को सिलेक्ट करते ही कोड अप्लाई करना है एस एम एस टेन। जैसे ही कोड अप्लाई करके प्रोसीड टू पे करोगे, ऑनलाइन प्रोसीडिंग पोर्टल आ जाएगा आपका, जहां पे परचेजिंग पोर्टल ओपन हो जाएगा। बस उससे आपका सब्सक्रिप्शन डन हो जाएगा। And mark my words, other subjects and other educators सबके एक्सेस ओपन हो जाएंगे यहाँ पे। That means ऐसा कहीं पे भी नहीं है कि आपको सिर्फ और सिर्फ Unacademy पे हमारी ही क्लासेस, हमारे ही कोर्सेज मिलेंगे, नहीं। आप मैथ्स, जीएस, इंग्लिश सारे के सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे रीड आउट कर सकते हो। Done. And other educators, reasoning के भी, अदर एजुकेटर्स इंग्लिश के भी, दैट मीन्स हर एक सब्जेक्ट के, ठीक है ना। तो सब कुछ पढ़ सकते हो आप यहाँ पे। बस कोड अप्लाई करना for subscription, that is S M S ten. Done. तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं, सेशन की शुरुआत करते हैं। जैसा कि हमने बताया कि embedded figure या सन्निहित आकृति, हिडन आकृति को या हिडन आइडेंटिटी को ढूंढते हुए बनानी है, ठीक है ना। तो let's see the first question. अब सबसे पहला देखो क्वेश्चन इसी तरीके से होता है, find out the alternative figure which contains figure X as its part. तो अब हमें इस फिगर एक्स की प्रेजेंस किस पार्ट में है वो बताना है। तो I guess yes, option number one नहीं है क्योंकि यहाँ पे ये वाली लाइन मिसिंग है। ऑप्शन नंबर टू है, देखो, तो बस आंसर क्या हो जाएगा हमारा, option number B, that is two. तो जब एक बार आंसर आ गया तो बाकी हमें चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है ना। लेट्स सी द नेक्स्ट वाला। अगेन क्वेश्चन इंस्ट्रक्शन सेम होता है, find out the alternative figure which contains figure X as its part. Hindi में भी वही चीज होती है कि वो आ, उत्तर विकल्प को आप ढूंढिए जिसमें फिगर एक्स या आकृति एक्स पाई जाए। तो देखो फिर अब यहाँ पे अगर हम देखें तो किस तरीके से हमें देखो ऊपर से ये जिगजैग पैटर्न चाहिए, मतलब एक जेड ऐसा और एक जेड ऐसा। तो अगर हम देखें यहीं पे हो रहा है एक जेड ऐसा एक जेड ऐसा, ये देखो एंड यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे तो ये चीज नहीं हो रही क्योंकि ये आके यहाँ हो गया। डन। फिर तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा आंसर नहीं है। अब ऑप्शन नंबर चार देखो, तो ऑप्शन नंबर चार अगर हम देखें तो यस, दिस एंड दिस, बस। तो ऑप्शन नंबर चार या option number D is the right answer. Done ना। थर्ड क्वेश्चन देखो, again the same instruction, find out the alternative figure which contains figure X as its part. अब क्या करना है देखो ध्यान से। अब हमें इस तरीके का डोर और ऊपर से उसका क्लोज्ड एक आर्टिकल चाहिए, जो कि अगर हम ध्यान दें तो हमारे पास ऑप्शन नंबर वन में बनता दिख तो रहा था, लेकिन होगा नहीं। देखो कैसे, ये तो करेक्ट है, ठीक है, यहाँ तक, यहाँ भी ये स्लांट आ गया, पर यहाँ का ये स्लांट मिसिंग है, तो ऑप्शन नंबर वन आंसर नहीं होगा। अब ऑप्शन नंबर टू में देखें तो ये यहाँ तक तो ठीक है, पर यहाँ तो कोई भी स्लांट नहीं है, ना इस तरफ ना इस तरफ, तो ऑप्शन नंबर टू भी नहीं होगा। सेम ऑप्शन नंबर थ्री में भी नहीं है, बट ऑप्शन नंबर फोर देखो तो ये हो गया, ये हो गया, और ऊपर से ये पैक भी है। So yes, option number D four is the right answer. बीच बीच में साउंड भी चेक करते चले, नहीं तो पता चलेगा कि आप लोगों को आवाज ही नहीं आई। चलो फिर नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर चार, अगेन वही चीज, find out the alternative figure which contains figure X as its part. अब क्या करना है यहाँ पे, वेरी सिंपल, ऊपर एक लाइन चाहिए, नीचे एक उसके पैरेलल लाइन चाहिए, फिर डायगोनल एक लाइन चाहिए, बीच से एक लाइन पार्टीशन चाहिए और ये साइड्स की लाइन चाहिए। तो यार देखो डायगोनल ऑप्शन नंबर टू में नहीं है, हटा दो इसको। ऑप्शन नंबर थ्री में डायगोनल तो है लेकिन वो बीच की लाइन नहीं है, तो इसको भी हटा दो। अब ऑप्शन नंबर फोर में डायगोनल तो है लेकिन ऑपोजिट है ना, मतलब इस तरीके का फिगर बन रहा था और यहाँ पे उल्टा बन रहा है। तो चलो फिर ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर फोर में अगर हम चेक करें तो यहाँ देखो ये हुआ इस तरीके से, एक मिनट, हम्म, ऑप्शन नंबर टू और थ्री तो है नहीं। अब ऑप्शन नंबर वन देखो, दिस इज द लाइन, ये सीधा गया, फिर यहां से ये पूरा आधा चला गया, देन यहां गया ये, तो ये बॉक्स शेप का एस बन गया, यस, और इसको डायगोनल से बीच से काट दिया। तो ऑप्शन नंबर ए या one is the right answer. Done ना। यहां इमेज रिफ्लेक्शन बन रहा है, देखो बन तो रहा है, लेकिन इमेज बन रहा है। और जब हमारे पास एक्यूरेट यही का यही इमेज बन रहा है तो हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है। अगला देखो, same instruction, find out the alternative figure which contains figure X as its part. तो अब देखो स्लांट स्लांट, तो ये चिड़िया जैसा शेप ऑप्शन नंबर चार में तो नहीं है, ऑप्शन नंबर तीन में भी नहीं है, ऑप्शन नंबर एक में भी ये चिड़िया नहीं बनी, लेकिन ऑप्शन नंबर दो में अगर हम देखें तो ये देखो, ये हो गया। Yes, so option number B two is the right answer. अगला देखो, find out the alternative figure which contains figure X as its parts. Again the same instruction, क्योंकि हम कर रहे हैं embedded figure जिसको हम कहते हैं सन्निहित आकृति। क्या हुआ यहाँ पे? सर्कल, सर्कल के नीचे इस तरीके से इसका डाइवर्जन या डिवीजन, और फिर एक ये लेटा हुआ जेड शेप, ठीक। तो अब देखें अगर तो सर्कल और ये नीचे की लाइन तो इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, लेकिन जो हमें लेटा हुआ जेड चाहिए वो सिर्फ और सिर्फ सेकंड में है। ये देखो, ना इसमें है, ना इसमें है, ना इसमें है। तो बस फिर answer is option number B two, done. अगला देखो, again the same instruction, find out the alternative figure which contains figure X as its part. तो अब देखो क्या हुआ यहाँ, ये देखो ऐसा पहाड़ सा शेप है, one two three four, one two three four, quadrilateral है एक, है ना, फोर साइड्स वाला। अब इस फोर साइड्स के क्वाड्रिलेटरल को कहाँ पे हम चेक करें बताओ? कंफ्यूजिंग है, कंफ्यूजिंग इसीलिए है क्योंकि एक बात ये देखो बहुत ध्यान से, ये लाइन स्लांट है, ये लाइन स्ट्रेट नहीं है, और यही कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए वन में जो ये दिख रहा है ना कि हमने ये बनाया इस तरीके से, फिर यहाँ गए, ये स्ट्रेट, हमें ये भी स्लांट चाहिए, और जब ये भी स्लांट चाहिए तो देखो ऑप्शन नंबर टू में, yes, so option number B two is the right answer. समझ गए? अगला देखो, Find out the alternative figure which contains figure X as its part. अब क्या करना है, ये प्लेन हमें ढूंढना है, प्लेन या रॉकेट या जो भी कह लो, ठीक है। अब इस खिचड़ी बने हुए किसमें, क्वेश्चन में, पर कोई बात नहीं, आसान है, बहुत आसान है। आसान इसीलिए है क्योंकि हम ऑप्शन एलिमिनेट कर देंगे, और जब हम ऑप्शन एलिमिनेट कर देंगे तब हमारे पास आंसर बच के आएगा, ठीक है। तो अब देखो कहाँ पे हमारा फिगर बन सकता है, स्लांट लाइन प्लस ये cuttings, yes, slant line plus ये कटिंग्स की अगर हम बात करें, देखो ऑप्शन नंबर चार तो नहीं होगा क्योंकि ऑप्शन नंबर चार में ये प्लेन शेप हमें कहीं भी नहीं मिल रहा है, क्लियरली नहीं मिल रहा है। ऑप्शन नंबर तीन अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर तीन में भी हमारे पास ये प्लेन शेप जो है ये कहीं पे भी नहीं है कि स्लांट अंदर गया हुआ और फिर बाहर आया हुआ, नहीं है ना, ठीक है। तो अब इस तरीके से हमारे पास बच गया क्या फिर, ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू। अब ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू जब बच गया हमारे पास, तो अब देखो यहाँ पे स्लांट स्लांट और लाइन और उसके साथ फिर बाकी का टर्न बन रहा है, वन में कि टू में। अच्छा, ये अपना शेप भी बदल सकता है कहीं से, बिल्कुल ऐसा नहीं है कि इसी तरीके से यहाँ पे ही बन रहा हो, हम्म, ये इस तरीके से भी बन सकता है, किसी भी डायरेक्शन में बन सकता है, पर बनना करेक्ट है इसको, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे फर्स्ट वाले में नहीं जा रहा, यहां से देखें तो ये भी नहीं जा रहा, पर ये तो चला गया, चला गया तो ये नीचे तक जा रहा है क्या, लेट्स सी, देखो, पर ये तो यहीं रुक गया। अब जब यहीं रुक गया तो यहां तो कहीं पे भी प्लेन नहीं है, नहीं है ना। अच्छा, इस हिसाब से अगर हम आगे बढ़ें तो यहां देखो, बहुत ध्यान से देखना क्योंकि हमें दोनों स्लांट चाहिए। इधर देखो तो यहाँ तो ये कहीं कट भी नहीं रहा है, लेकिन अगर हम इसको बीच से कहीं से देखें, नहीं हो रहा। अब यहां देखो तो ये वाला शेप तो हम पहले ही काट चुके हैं, है ना। यहां से तो ये डायगोनली कहीं जा ही नहीं रहा है। तो आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर वन में और ऑप्शन नंबर टू में, इसके अलावा कहीं भी नहीं। एंड करेक्टली अगर हम देखें सो ऑप्शन नंबर वन में हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। देखो बात समझ आई कि नहीं आई? हम्म, चाहे यहां से आप इसको काट लो, डन। तो ये ऑप्शन नंबर ए से आंसर इसका निकल के आएगा। ये देखो बन गया, बन गया, बिल्कुल बन गया, क्योंकि यहाँ पे देखो ये इधर मुड़ रहा है और ये भी अंदर मुड़ रहा है। अच्छा, दोनों लाइंस हैं अलग अलग, ठीक है। So option number A one is the right answer. Done, clear. अगला देखो, find out the alternative figure which contains figure X. Again फिर वही चीज, अब बस हमें इतना सा ये बट ढूंढना है। So clearly it is in option number three, so option number C. Next देखो, find out the alternative figure which contains figure X as its part. तो अब देखो सर्कल, देन लाइन, फिर स्ट्रेट और ये। तो अब ये कहाँ है? सर्कल से काटना भी पड़ेगा हमको। ऑप्शन नंबर बी, ये देखो, तो ऑप्शन नंबर बी टू, क्योंकि सर्कल है तो ये कैसे भी घूम भी सकता है। नेक्स्ट देखो, find out the alternative figure again. तो अब ये लगेगा ये, लेकिन यहां देखो ये लाइन अंदर स्लांट हो गई, दैट इज वाई ये नहीं है, ठीक है। यहां देखो, पर यहां ये नहीं है, तो ऑप्शन नंबर फोर भी नहीं। अब आया हमारा ऑप्शन नंबर वन, तो option number A is the right answer. Done. Twelfth question देखो, find out the alternative figure which contains figure X as its part. तो अब देखिए ये प्लस जैसा शेप चाहिए। सो डेफिनेटली देखो वन में नहीं, टू में नहीं, थ्री में नहीं, क्योंकि बीच में कहीं पे भी ये पाइप बनेगा ही नहीं यहाँ पे, पर फोर्थ में बनेगा। तो option number D four is the right answer. Done. अगला देखो, find out the alternative figure which contains figure X as its part. अब ये पाइप चाहिए हमें बॉक्स के कॉर्नर टू कॉर्नर अटैच, मतलब साइड्स पे बिल्कुल, है ना। तो देखें कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी। क्लियरली देखो कूद कूद के कह रहा है ये, क्योंकि बाकी यहां देखो कहाँ हो रहा है, ये लाइन तो ठीक है, ये सीधी हो गई ना, और हमें टिल्ट चाहिए था, यहाँ टिल्ट है लेकिन ये स्ट्रेट नहीं है। सो ऑप्शन नंबर सी या थ्री, ठीक। अगला देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अब ये शेप ऑप्शन नंबर टू में है, उल्टा है, ऑप्शन नंबर थ्री में सीधा है, तो ये हो गया, डन। फिफ्टीन देखो, अब ये मैन शेप, तो मैन शेप तो मैन में ही होगा ना, ये देखो ऑप्शन नंबर डी या चार। नेक्स्ट देखो sixteenth question, find out the alternative which contains X. तो अब ये ट्राइंगल और ट्राइंगल से निकले आर्क्स, वन में नहीं, टू में ये तो है, ये नहीं है, थ्री में नीचे वाला नहीं है, तो बचा क्या फोर्थ, ये देखो, और triangle. So option number D is the right answer. Next seventeenth question, now this is missile kind of shape, है ना। अब ये मिसाइल काइंड ऑफ शेप कहाँ है देखो, ऑप्शन नंबर बी में। Done, correct. Eighteenth question, straight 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 then tilt. अब देखो स्ट्रेट देन टर्न फिर स्ट्रेट और फिर टिल्ट, ये देखो पर ये नहीं हो रहा, कोई बात नहीं, और कहीं देखो, कहीं हो रहा है क्या? हम्म, ये रहा फोर्थ में, तो कहीं अंदर है ही नहीं, फोर्थ वाले में है। So option number D 4, done. अगला देखो, बस दो सर्कल्स ऐसे attached, clear figure, option number D. 28 देखो, now this clear embedded again, very clear, और तो कहीं पे है ही नहीं, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर बी 2। तो ये हो गए हमारे embedded figure के क्वेश्चन। क्लासेस की टाइमिंग एक बार फिर से सारी की सारी Unacademy की और यूट्यूब की। सब्सक्रिप्शन के लिए एस एम एस 10 ही कोड यूज करना, तभी आपको बाकी सारी फैसिलिटीज जो हैं वो अवेल हो पाएंगी। सेशन पसंद आया है तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इसी तरीके से डेली बेसिस पे मॉर्निंग 5:30 के सेशन पे हमारे साथ जुड़े रहेंगे। तो keep practicing, see you all in the next session. Bye bye, take care.